और राज्यसभा सांसद सुभाष बराला ने जेजेपी पर निशाना साधा है। सुभाष बराला ने कहा कि जननायक जनता पार्टी एक बासी कढ़ी है, जिसमें केवल एक बार ही उबाल आया था। अब उसके सारे नेता और कार्यकर्ता पार्टी को छोड़कर लगातार भाग रहे हैं। पूर्व पंचायत मंत्री देवेंद्र सिंह बबली के खिलाफ विजिलेंस की जांच को लेकर सुभाष बराला ने कहा कि उन्हें अखबारों के माध्यम से जांच का पता चला, जिसने भी भ्रष्टाचार किया है बीजेपी सरकार में उसे बख्शा नहीं जाएगा। ये प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री पहले भी स्पष्ट कर चुके हैं। किसानों के विरोध पर सुभाष बराला ने कहा कि जिन मुद्दों को लेकर किसान विरोध कर रहे हैं, आचार संहिता में उनका समाधान नहीं हो सकता। सरकार ने पहले भी किसानों के लिए कई महत्वपूर्ण काम किए हैं और आने वाले समय में भी किसानों के हित की बात लगातार भाजपा करती रही।
देखिए, ये जो एक जननायक जनता पार्टी जिस प्रकार से बनी थी, एक जैसे अपने हरियाणा में एक कहावत है ना, एक बासी कढ़ी में उबाल आना, वो लगता है कि वो कहावत सिद्ध हुई। अब वो उबाल शांत हो चुका है। इनके नेता भी इनको छोड़ करके जा रहे हैं, इनका प्रदेश अध्यक्ष भी इनको छोड़ करके दूसरा अपना भविष्य, जो राजनीतिक भविष्य है उसके लिए सुरक्षित स्थान की तलाश कर रहे हैं। इनके अन्य विधायक और इनके सीनियर नेता, बहुत सारे नेता कहीं जा भी लिए और विधायक जाने की उसमें रास्ता वो भी ढूंढ रहे हैं भी कहाँ जाया जाए, ऐसा चल रहा है। देखिए, ये तो जो जांच अधिकारी है वही बताएंगे, मुझे इसके बारे में कोई ज़्यादा जानकारी नहीं, केवल इतनी जानकारी है मैंने अखबारों के माध्यम से ये पढ़ा है कि कोई किसी प्रकार की कोई जांच इनके खिलाफ कोई शुरू हुई है। देखिए, ये मुख्यमंत्री जी स्पष्ट कर चुके हैं, प्रधानमंत्री जी का एजेंडा स्पष्ट है, पूरे देश दुनिया के सामने है। प्रधानमंत्री जी ने जहाँ जहाँ लोगों ने भ्रष्टाचार किया, आज उनके खिलाफ जो कार्रवाई की स्पष्ट है। देश में मोदी जी के नेतृत्व में भ्रष्टाचारियों के ऊपर जो कार्रवाई हुई है, जो भी करेगा वो भुगतना तो उसको पड़ेगा। अब मुख्यमंत्री चाहे पूर्व के मनोहर लाल जी हैं, चाहे वर्तमान के नायब सैनी जी हैं, इन दोनों ने ही अपने अपने तरीके से इस बात को स्पष्ट किया है कि जिन लोगों के खिलाफ कोई ऐसी बात आती है, कोई शिकायत आती है, उनके खिलाफ जांच होगी और निश्चित रूप से जांच के बाद जो भी सामने आएगा, जांच से पहले हम लोग कुछ नहीं कह सकते किसके खिलाफ क्या है क्या नहीं है, तो जांच के बाद जो भी चीज़ें सामने आएगी, अगर कोई गलत करता है, चाहे उसमें कोई सुभाष बराला है या कोई दूसरा व्यक्ति है, चीज़ों का भुगतान तो।